डाली डाली फूलियों की तुझे को बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्रा खंड में बादलों के ओड के ओडनी वादियां घीत सुनाए मीठे मेरे उत्रा खंड में अरे पीजोरे पीजोरे मेरे पाहण को अरे पीजोरे पीजोरे मेरे पाहण को ठंड गुद मॉर्निंग दोस्तों कैसे आप सब उम्मिद करते हैं आप सब ठीक होंदे अब भी सुबह के सारे पाच हुए हैं और मैंने चाय रग दिया और इसमें गरम पानी रग दिया और बाला हुआ क्योंकि सुबह सुबह में गरम पानी पीत है इसके बाद चाय पीत है थोगा हलगा हलगा दिया है बाला हमने रास्ता कर लिया है मैंने और मम्मी ने क्योंकि गुट्डू जी अभी हैनी वालमुडा गए हैं चाची के वहां उन्हें सुबाई कर लिया था और में आस्ता करके यहां पर रहत को कर रही है इन मैसे जो मिट्टी होती है और इनको अलग-अलग कर रहे हैं ताकि जब दानवाल बनाएंगे तो तब आसानी रहेगी बनाने के लिए बहुत प्यारी सी धूप आई है आज हमने कालू को यहां नहीं बादा है दाड़िम के पेड में नहीं बादा है क्योंकि यहां चाया ही रह रही थी 11-12 बजे तक तो उसके लिए बहुत ठंडा हो रहा था यहां बाद रखाया कालू को ताकि धूप भी से क्या आराम से क्यों कालू यहां से बंद्रों को भी देखता है वो खेत में आए हैं कि नहीं कर गया तो हम में चाय पी ली है मैं जंगल से लख़ी लाए थी मम में इनको रख रही है इंसे रोटी बनेंगी और इंसे गरम पानी होगा इससे हम गरम पानी करेंगे और जो यहां पर रखाया है इससे हम रोटी बनाएंगे यह इतने साहे लाए थे हम जंगल से आपके साहे साहे साथ में हैं ममी का अधर थाल दिना के लिए ममा का मम ने पूजा कह लिए है अभी कि हमुड़ पूजा का अधर से आपके साहे साहे नहीं से अधर आपके साहे हमुड़ रे से अधरी प्रसादी कि अने कि आपके अधर बनाएंगे नमुट का व्रेट है आज इसी दे फुजल भी खाना मिनाना हेगा इसके बार में प्रेट आपसे